IPL 2024 के आॉक्षन से पहले ही कई खिलाडी एक टीम से दूसरे टीम के साथ ट्रेट कर रहे हैं। पहले खबर आई कि हार्दिक पांडिया को मुंबाई इंडियन्स ने वापस ट्रेट कर लिया है। फिर कैमरून ग्रीन को मुंबाई से RCB के साथ जोड़ लिया गया है। रवी चंद्रन अश्विन ने बुद्वार शाम एक्स पर पोस्ट किया और इस पूरी खबर का सच बताया। मंगलवार से सोचल मीडिया पर एक पोस्ट अश्विन को कोट करते हुए वाइरल हो रही थी। इसके मुताबिक अश्विन ने अपने YouTube चानल पर बताया है कि संजू सैमसं को CSK की तरफ से कप्तानी का ओफर दिया गया था पर सैमसं ने इस ओफर को ठुकरा दिया है। लकिन भविश्व में इसकी संभावनाएं देखी चा सकती है। अब अश्विन ने इस पर से परदा हटाया और इस खबर का पूरा सच बताते हुए एक्स पर पोस्ट किया है। अलाकि इसके बाद वो दिल्ली कैपिटल्स का भी हिस्सा बने लेकिन फिर आईपियल में राजस्थान रोयल्स की वापसी के बाद अपनी पुरानी टीम में लोड़ गये। पिछले दिनों सोशल मीडिया पर दावा किया गया कि चन्ने सूपर किंग्स संजू सैमसन को अपनी टीम का कप्तान बनाना चाहती थी। डील तकरीबन तैह हो गई थी लेकिन आखरे वक्त में विकिट की पर बल्लेबास ने मना कर दिया। साथी दावा किया गया कि अश्विन ने अपने यूट्यूब चानल पर ये बात कही लेकिन अब अश्विन ने इस खबर को पूरी तरह फर्जी करार दिया है। साथी कहा है कि सरह की दावों में कोई सच्चाई नहीं है। गरतलब है कि MS धोनी के भविश्य को लेकर हर बार IPL से पहले अठकली लगती है कि वो खेलेंगे या नहीं। पिशले सीजन के बाद उनके घुटनों का ऑपरेशन हुआ था अफिलहाल वो फिट दिख रहे हैं और ये भी कहा जा रहा है कि वो IPL 2024 खेलेंगे। चन्नाई सूपर किंग्स ने उन्हें रीटेन भी किया है। कप्तान महिंदर सिंग धोनी की कप्तानी वाली चन्नाई सूपर किंग्स ने IPL 2023 का खिताब अपने नाम किया था। पिशले सीजन में धोनी एंड कंपनी ने हार्दिक पांडिया की कप्तानी वाली गुज्चा टाइटन्स को फाइनल मुखाबले में हरा कर अपना पाच्वा खिताब जीता था। खर ये वीडियो आपको कैसा लगा इस वीडियो पर आपकी क्या रहा है हमें कमिन बॉक्स में लिखकर जरूर बताईएगा शुक्रिया